दोस्तों जय हिंद, स्वागत है आप सभी का studywithaimspp channel पर। दोस्तों ये ताबड़तोड़_रिवीजन_सीरीज जो मैंने चला रखी है उसी का ये इकतीसवां पार्ट है, ठीक है। इसके पहले तीस वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड हैं, उनको आप ज़रूर देख लीजिए। निश्चित तौर पर आपको बीस, पच्चीस से तीस क्वेश्चन इन वीडियो से मिलेंगे, देख लीजिएगा आप। एग्ज़ाम होने दीजिए, फिर आपको मैं प्रूफ सहित दिखाऊंगा, ठीक है। तो आप इसको देखिए, ठीक है। ये बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है। मैं एकदम शॉर्ट वीडियोस लेकर आता हूँ, एकदम छोटा सा पाँच सात मिनट का है ये, बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा वीडियो नहीं है, लेकिन बहुत ही प्रोडक्टिव टॉपिक्स हैं ये। इनसे प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं, ठीक है। आगे आने वाली जो भी आगामी परीक्षाएं हैं, चाहे वो यूपी ट्रिपल एस सी की हों, यूपी P C S, P C S की हों, कोई सी भी हों, उनमें सब में ये पूछा जाएगा, ठीक है। तो आप इसको हल्के में मत लीजिए, आप इसको ज़रूर देखिएगा, ठीक है। और अभी जितना भी समय बचा हुआ है आपका, उसमें आप सिर्फ मॉक टेस्ट लगाइए और रिवीजन कीजिए जो आपने शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं, ठीक है। तो वो काम करते रहिए, अदरवाइज़ आपको समय बिल्कुल मिलेगा नहीं रिवीजन का, तो रिवीजन भी साथ-साथ में करते रहिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा दोस्तों में, ठीक है। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अगर आपको इस सब की पीडीएफ वगैरह चाहिए तो टेलीग्राम चैनल की लिंक दी हुई है, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। देखिए इसमें मैं National_Waterways के बारे में बताऊंगा और जो पोर्ट हैं हमारे बंदरगाह उनके बारे में बताऊंगा। देखिए राष्ट्रीय जलमार्ग जो है छः हैं मेन जो कार्यरत हैं, चल रहे हैं जैसे, ठीक है। देखिए कौन कौन से हैं वो देख लीजिए, इनकी लोकेशन पूछ लेता है, आपको नंबर दे देगा और लोकेशन पूछ लेगा, मतलब उनका नाम पूछ लेगा। तो देखिए ये National_Waterways जो वन है वो इलाहाबाद से हल्दिया तक है, सबसे बड़ा यही है, ठीक है। और दूसरा जो है वो सादिया से धुबरी, ठीक। तीसरा जो है वो कोल्लम से कोट्टापुरम, ठीक है, ये केरला उसमें है। ये काकीनाडा से मरक्काम, ये चौथा वाला जो है काकीनाडा से मरक्कानम, ये आंध्रा के उसमें पड़ता है। तलचर से धमरा, ये उड़ीसा जो ब्राह्मणी और महानदी वाला जो वो एरिया है उधर डेल्टा उस एरिया में पड़ता है ये, ठीक है। एन डब्ल्यू फाइव जो है तलचर से धमरा, याद रखिएगा। लखीपुर से भंगा, ये बराक नदी असम में। ये देखिए ऐसे प्रश्न कैसे बनेगा ये बताता हूँ मैं आपको। जैसे दे देगा कि लखीपुर से भंगा, ऐसे नाम दे देगा, लखीपुर से भंगा निम्नलिखित में से कौन सा National_Waterways है, तो आपको पता होना चाहिए कि लखीपुर से भंगा जो है वो छठवां है। तो प्रश्न इस तरीके से बनेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आगे। आगे देखिए ये भारत के कुछ प्रमुख बड़े बंदरगाह हैं, ठीक है। इनके नाम याद रखिए और इनकी लोकेशन याद रखिए, अवस्थिति। ये अवस्थिति पूछता है, मैचिंग में पूछता है, ठीक है, या फिर आपको स्टेट का दे देगा नाम, उसमें पूछेगा, ठीक। कोलकाता में जैसे ये कोलकाता हो गया, पश्चिम बंगाल में हुगली नदी पे है। मुंबई वाला महाराष्ट्र में अरब, अरब सागर, चेन्नई तमिलनाडु बंगाल की खाड़ी में, कोच्चि ये केरला में अरब सागर में, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश बंगाल की खाड़ी, पारादीप ये उड़ीसा बंगाल की खाड़ी, ठीक है। तूतीकोरिन ये तमिलनाडु बंगाल की खाड़ी में, मरमा गांव ये गोवा में अरब सागर, कांडला गुजरात अरब सागर। पहला ये एस ई जेड है, ये कांडला वाला जो है, ठीक है, ग्रीन जो एस ई जेड, ठीक है, कांडला। न्यू मंगलोर ये कर्नाटक में है, न्हावा ये इसी को जवाहरलाल नेहरू पोर्ट भी बोलते हैं, ये महाराष्ट्र में है, अरब सागर, ठीक है। एन्नौर ये तमिलनाडु बंगाल की खाड़ी, पोर्ट ब्लेयर अंडमान बंगाल की खाड़ी, तो ठीक है। ये तेरह मेजर पोर्ट हैं, इनका नाम याद रखिएगा, इनकी अवस्थिति जरूर याद रखिएगा। पूर्वी और पश्चिमी ऐसे पूछा जाता है कि ये पूर्वी कौन से हैं, इसमें से ऐसे दे देगा, चार दे देगा, फिर बोलेगा निम्नलिखित में से कौन से पूर्वी तट पर अवस्थित हैं या पश्चिमी तट पर अवस्थित हैं, ऐसे करके प्रश्न पूछता है। तो प्रश्नों की प्रकृति भी समझते रहिए कि किस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है, सिर्फ पढ़ के ही काम नहीं चलेगा। चेन्नई, अब देखिए कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन है उसको देख लीजिए। चेन्नई एक कृत्रिम बंदरगाह है, यह भारत का सबसे प्राचीन बंदरगाह है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड की स्थापना 1972 में हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ है? कोची में। यह देश का जहाज निर्माण और मरम्मत का सबसे बड़ा क्षमता वाला ये शिपयार्ड है। कौन सा? कोचीन शिपयार्ड, याद रखिएगा। दाहेज गुजरात देश का प्रथम बंदरगाह है जो रसायनों के निपटान हेतु स्थापित किया गया था, दाहेज, ठीक है, इसलिए इसे रसायन बंदरगाह भी कहा जाता है। तो हो सकता है कि ऐसे भी पूछ ले कि रसायन बंदरगाह किसे कहा जाता है, तो दाहेज गुजरात का है, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। चलिए, तो ये छोटा सा वीडियो था और मुझे लगता है कि ये आपको बहुत यूज़फुल वीडियो हो, लगेगा और हो है भी ये, ठीक है। तो जो भी इसमें जानकारी दी हुई है इसको आप एक बार दो बार देखिए, रिवाइज़ कीजिए, आपको याद हो जाएगा, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। जय हिंद।